हेलो दोस्तों, welcome back to the channel berealbesimple. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अपनी एक laundry ROUTINE की वीडियो। ये कोई बहुत ही ख़ास वीडियो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। तो यहाँ पे इस वीडियो की शुरुआत मैं कर रही हूँ दोपहर के करीब 11 बजे से। और यहाँ पे मैंने मैंने छत पे सुखाया है थोड़ा सा सौंफ और धनिया। इसमें है 200 ग्राम सौंफ, नहीं 200 ग्राम धनिया और 100 ग्राम सौंफ। तो ये मैं घर पे ही बनाती हूँ और बहुत सारी चीज़ों में ये काम आता है। और आज देखिए मशीन पूरी भरी हुई है कपड़ों से, वो मुझे धोनी है। और इधर है मेरी बेटी, क्योंकि इसके एग्ज़ाम चल रहे हैं तो जल्दी छुट्टी हो जाती है। और ये होली से करीब एक हफ़्ता पहले की या करीब 10 दिन पहले की वीडियो है। तो हल्की फुल्की धूप अच्छी लगती थी उस टाइम पे। तो ये यहीं पे धूप पे लेटी हुई है क्योंकि ये अभी स्कूल से आके नहाई थी। तो स्कूल से आके क्यों नहाई है उसका रीज़न मैं आगे बताती हूँ आपको। इस बीच वॉशिंग मशीन में मैंने डाल दिया है पानी और ये हैं ढेर सारे कपड़े जो मुझे धोने हैं। असल में ढेर सारे नहीं हैं, बस थोड़े से ही हैं। तो इनको मैं सबको अलग-अलग कर रही हूँ कि मतलब जैसे कम गंदे कपड़े एक तरफ या वाइट्स जो हैं उनको एक तरफ कर रही हूँ और सारे लोअर्स पैंट्स की मैं पॉकेट्स में चेक कर रही हूँ। और यहाँ पे देखिए चेकिंग के दौरान ही मुझे मिले पचास रुपये और वो भी वानी के लोअर से। तो वो फट से आ गई थी लेने, वो अंदर जा रही थी उठ के, लेकिन दोबारा से वो अपने पैसे लेने के लिए आ गई थी। तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ सारे कपड़ों को अलग-अलग और आवाज़ से आप मेरी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अभी भी तबीयत ठीक नहीं है मेरी, क्योंकि जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तब मैं टाइफाइड हुआ था मुझे, बस उसके जस्ट बाद ही मैंने वॉइस ओवर करना शुरू कर दिया था। और इससे पहले की जितनी भी वीडियो आपको मिली हैं उनमें लगभग ऐसी ही आवाज़ हो रखी है मेरी। तो कोई बात नहीं, काम तो करना है, तो इसलिए मैं इसी आवाज़ के साथ वॉइस ओवर कर रही हूँ। और अब यहाँ पे सारे कपड़े देखिए अलग-अलग हो गए हैं। ये है उसके स्कूल का ब्लेज़र जो मुझे धो के अब बस रख देना है, अब वो नहीं पहनेगी इसको। और जैसे लो मतलब निक्कर होते हैं बच्चों के, वो मैंने अलग किए हैं, सॉक्स मैंने अलग किए हैं, लोअर्स मैंने अलग किए हैं, हस्बैंड के जो काम पे पहनने वाले कपड़े हैं वो अलग किए हैं। और ये वाले कपड़े हैं जो डेली के मतलब डेली पहने जाते हैं और ये बहुत ही कम गंदे होते हैं, इनमें कुछ वाइट्स भी हैं। तो अब इन सारे कपड़ों को मैं धोना शुरू करती हूँ। और यहाँ पे मशीन में पानी आ गया है बहुत सारा। एक्सटेंशन बोर्ड मुझे लगाना पड़ता है क्योंकि यहाँ छत पे मैं कपड़े धोती हूँ तो यहाँ पे ऐसा कोई बिजली का स्विच अलग से नहीं है, तो एक्सटेंशन बोर्ड मुझे लगाना पड़ता है। तो मशीन में पानी डालने के बाद मैं उसमें डाल देती हूँ सर्फ और फिर बिना किसी कपड़े को डाले मैं उसको थोड़ी देर चलाती हूँ। इससे क्या है, अच्छा सा झाग बन जाता है और फिर कपड़े अच्छी तरह से साफ़ होते हैं। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ कम गंदे वाले कपड़े, मतलब कम जो कपड़े गंदे होते हैं वो मैं डाल रही हूँ। जैसे वाइट्स हैं या हल्के कलर के जो कपड़े होते हैं वो, रुमाल बच्चों की टी शर्ट और उनकी स्कूल ड्रेस जो वो डेली ही चेंज करते हैं वो मैं डाल रही हूँ। तो ये बहुत ही कम गंदे होते हैं कपड़े, बस इनको धोने की फॉर्मेलिटी हमें करनी पड़ती है क्योंकि हल्की फुल्की पसीनों की स्मेल तो हो ही जाती है, भले ही सर्दी है लेकिन फिर भी। तो अब यहाँ पे धुल रहे हैं कपड़े। और ये जो तौलिए मैं सुबह को सब नहाते हैं ना उसके बाद सुखाती हूँ लाके, तो ये अच्छे से सूख गए थे, इनको मैंने उतार दिए और एक लोड laundry का धुल गया और उसको मैंने ड्राई करके रख दिया। इस बीच मुझे थोड़ी सी भूख लगी थी तो नीचे आके मैंने खाए अमरूद। अभी भी आ रहे हैं लेकिन बस जाते जाते सीज़न के हैं तो इसलिए मैंने सोचा खा लूँ। और इस बीच में मशीन का बज़र बज गया था तो मुझे दोबारा से वापस जाना है ऊपर। और ऊपर जाते हुए वानी के लिए भी कुछ खाने के लिए लेके जाना है क्योंकि वो थोड़ी उदास सी बैठी है पता नहीं क्यों आज। और ये मैं उसके लिए भी लाई हूँ अमरूद। और आप देख रहे हो कुछ अमरूद छिले हुए हैं और कुछ बिना छिले, तो ये बिना छिले अमरूद मैं खाऊंगी और छिले हुए अमरूद खाएगी वानी, क्योंकि उसको अमरूद भी छील के पसंद है। कौन कौन बच्चे ऐसे हैं कि जो अमरूद भी छील के खाते हैं। रैबिट, ये है एक रैबिट, ये है लड़की एक रैबिट। चलो अच्छा आप अंदर बैठ जाओ, नीचे जाना है तो नीचे चले जाओ, और ठीक है बैठ जाओ। और कपड़े धुल गए हैं मेरे, तो ये जो पानी बचता है कपड़े धोने के बाद, इससे मैं पूरी छत की सफाई कर देती हूँ। तो इस तरह से हफ्ते में 2 से 3 बार मेरी छत की सफाई हो ही जाती है, क्योंकि 2 बार तो मैं कपड़े धोती ही धोती हूँ, तीसरी बार भी धुल जाएँ तो कुछ कह नहीं सकते। अब ये देखिए सारे कपड़े मैंने सुखा दिए हैं। और ये मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे रुमाल हैं या छोटे कपड़े हैं, तो जो बारीक वाले कपड़े हैं जैसे कि टी शर्ट या शर्ट, तो उनके ऊपर आप सुखा दीजिए। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम बहुत सारे कपड़े धो लेते हैं और तार पे जगह नहीं बचती है, तो आप इस तरह से भी सुखा सकते हैं उनको। कपड़े सूख जाते हैं, ऐसी बात नहीं है, और अच्छे से हवा चल रही है तो इसलिए भी कपड़े अच्छे से सूख जाएंगे। तो ज़्यादा कपड़े नहीं थे जैसे मैंने बताया था, इसीलिए मैंने ये सॉक्स वगैरह भी आज तार पे ही सुखाई हुई हैं, नहीं तो मैं इनको हमेशा स्टैंड पे सुखाती हूँ। और छोटे वाले कपड़े जितने भी होते हैं सबको मैं स्टैंड पे ही सुखाती हूँ। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कुछ सर्दियों के कपड़े, जर्सी और हस्बैंड की गर्म वाली टी शर्ट, तो ये सब मैं धो के रख रही हूँ। और मतलब धीरे-धीरे इस काम के में भी मैं लगी हुई हूँ कि जैसे थोड़े-थोड़े से कपड़े धो रही हूँ, एक साथ सारे धोऊंगी तो फिर बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाएगा, इसलिए थोड़े-थोड़े से कपड़े धो रही हूँ। और तार पे भी मैंने इसी तरह से सुखाए हुए हैं, जैसे एक तार पे सारे लोअर्स हैं, एक तार पे सारी टी शर्ट्स हैं। तो इस तरह से जब हम कपड़े धोते हैं ना और जब हम उनको उतार के ले जाते हैं सूखने के बाद, तो उनको फ़ोल्ड करने में भी थोड़ी सी आसानी होती है।
और इस तरह से बाजू नीचे करके अगर आप सुखाएंगे तो थोड़ी सी भी हवा चलेगी ना तो वो कपड़ों पे लगेगी हमेशा। थोड़ा सा नीचे करके कपड़ों को सुखाएं तो जल्दी सूख जाते हैं कपड़े, ये मेरा एक्सपीरियंस है। बाकी तो खैर सब अपनी तरीके से करते ही हैं। और यहाँ पे देखिए वानी अब बाहर से उठ के अंदर कमरे में चली गई है। और कपड़े वगैरह धोने के बाद मैंने मशीन की सफाई कर दी अच्छे से। और फ़िलहाल मैंने उस पर ये दुपट्टा डाला है, मेरा एक पुराना दुपट्टा है, इसका कवर मुझे बनाना है या फिर लाना है, लेकिन दोनों के लिए ही मुझे टाइम नहीं मिल रहा, ना बनाने के लिए ना बाज़ार से लाने के लिए। लेकिन अभी फ़िलहाल बस इसी से काम चला रही हूँ मैं। और ये जो पाइप होता है पानी वाला, इसको मैंने अभी रख दिया है यहाँ पे, इसका पानी अच्छे से ड्रेन हो जाएगा, उसके बाद मैं इसको मशीन में ही रख देती हूँ। मतलब बाहर रखे रखे ये कभी-कभी ख़राब हो जाता है। और ये सर्फ़ का डब्बा और ये जो एक दो सामान हैं कपड़े धोने में जो इस्तेमाल होते हैं, उनको मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पे नीचे रख दूँगी। और जब वो सूख जाएंगे तो उनको भी मैं मशीन के अंदर ही रख देती हूँ, ड्रायर की साइड, ताकि ये सारा सामान एक जगह रहे और अगली बार कपड़े धोने के टाइम पे मुझे ये मतलब उसी जगह पे मिल जाए, मुझे ज़्यादा ढूंढना ना पड़े। क्योंकि यहाँ पे ऊपर छत पे ऐसा कोई मतलब नहीं है कि अलमारी हो या ऐसा कुछ हो जिसमें मैं रख सकूँ, तो बस यहीं पे रख के मेरा काम चल जाता है अच्छे से। कपड़े धोते धोते काफ़ी शाम हो गई थी, क्योंकि बीच में मैं नीचे भी काम करने चली गई थी, नीचे का भी काम पड़ा होता है तो वो मैं करके आई थी। और वो बास्केट मतलब वो बाल्टी और वो वाइपर जाएंगे नीचे। और यहाँ पे है वानी, जो मेरे काम को देख देख के बोर हो रही थी और बार बार बोल रही थी कि मम्मी आप कब फ्री होंगे। तो मैंने उसको बुलाया, कब फ्री तो मैं हो गई थी लेकिन बस थोड़ा सा काम बाकी था, लेकिन फिर भी इस बीच में मैंने उसको बुलाया और खूब अच्छे से उसका लाड़ प्यार किया, क्योंकि बच्चे नहीं समझते हैं कि हम मतलब बिज़ी हैं या कुछ, उनको तो अपना टाइम चाहिए होता है और हमें देना भी चाहिए उनको। तो अच्छे से उसको खूब लाड़ जताने के बाद मैंने अपना आगे का काम शुरू किया। अच्छा, वो सुबह नहा के नहीं जाती है क्योंकि अभी सुबह सुबह नहाने में बच्चों को सर्दी लगती है। जैसे उसको सर भी धुलना था तो स्कूल से आके उसने सिर धुला और धूप में बैठ के अच्छे से सुखा लिया। गर्मियों में उसी रूटीन पे वापस आती है कि सुबह नहा के जाती है, लेकिन सर्दियों में उसका रूटीन ये रहता है कि वो शाम को मतलब दो तीन बजे के आसपास स्कूल से आके नहाती है और उसके बाद सुबह में वो अच्छे से अपना ब्रश वगैरह करके मुंह हाथ धो के तब स्कूल जाती है। क्योंकि सुबह सुबह बच्चों को ना सर्दी लग जाती है, एक तो वो नहाते हैं और नहाने के बाद जस्ट वो फिर ठंडी हवा में निकलते हैं, इस वजह से। और देखिए यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ आपको कि आप शर्ट को इस तरह से फोल्ड करके भी सुखा सकते हैं अगर तार पे जगह कम है तो इस तरह से भी सूख जाते हैं कपड़े। या फिर इस तरह से जैसे मैंने इनके ऊपर रुमाल सुखाए हुए हैं पतले वाले कपड़े, आप ये सुखा दीजिए। तो जब बहुत सारे कपड़े होते हैं और तार पे जगह कम पड़ जाए तो बस इसी तरह मिक्स एंड मैच करके हमें कपड़ों को सुखाना पड़ता है।
तो कपड़ों के बारे में आज काफ़ी बात हो गई है और मैंने कपड़े भी धुल लिए हैं, लेकिन अब शाम हो गई है, करीब साढ़े चार पाँच का टाइम है और अब हम बनाएंगे चाय अच्छी सी।
तो अब कपड़े धो के हम आए हैं नीचे और हल्की सी ठंड लग रही थी तो मैंने बना दी है यहाँ पे चाय, मतलब चाय बनने के लिए रख दी है। इसमें मैंने डाली है थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा अदरक और चाय की पत्ती जो नॉर्मली हम डालते हैं। और अच्छे से जब चाय में मतलब इस पानी में उबाल आ जाएगा उसके बाद हम इसमें दूध डालेंगे। तो ये वाली चाय सर्दी में बड़ा काम देती है, मतलब सर्दी में भी और बदलते मौसम में भी। तो ऐसी होती है जी हमारी चाय, मतलब उसमें पानी कम और दूध ढेर सारा। तो जब तक यहाँ पे दूध मतलब चाय हमारी उबल रही है, बच्चों को ये फ्राइज़ चाहिए थे तो ये मैंने उनके लिए थोड़े से तले। और ये देखिए थोड़ा सा उबाल आया है चाय में, मतलब एक दो मिनट वो उबली है, उसके बाद मैं उसमें मीठा डाल रही हूँ। और मीठे में मैं क्या डाल रही हूँ, खांड। हम लोग चीनी का इस्तेमाल नहीं करते, हम लोग चाय और दूध दोनों में ही खांड का इस्तेमाल करते हैं। और इसके बाद इसको अच्छे से चला दीजिए और बस आधा मिनट या एक मिनट ही चाय को इसके बाद पकाइए, मतलब मीठा डालने के बाद, बहुत ज़्यादा मत पकाइए आप, इसीलिए मैंने मीठा लास्ट में डाला। और ये हैं जी हमारे कुछ snacks जो हम चाय के साथ खाएंगे। बच्चों के लिए मैंने फ्राइज़ बना दिए हैं। और ये हैं वो लंबे वाले फ्राइज़ जिनको हम बचपन में कचरी बोला करते थे। जब हम छोटे थे तो ये एक रुपये की पाँच आती थी और हम पाँचों को लेकर इस तरह से उंगलियों में उसको फंसा के तब खाते थे। शायद आप लोगों को भी याद होगा, जो एटीज़ या नाइन्टीज़ के बच्चे हैं उनको ज़रूर याद होगा। तो इस बीच बन गई है जी हमारी चाय। और चाय को मैं डायरेक्ट कप में ना छान के यहाँ पे मैं एक लोटे में छान रही हूँ। आपके पास लोटा, जग या चाय की केतली जो भी हो उसमें छानिए। डायरेक्ट चाय को कभी भी आप कप में मत छानिए। क्यों, ये मैं आपको बताती हूँ। तो पहले हम चाय की पत्ती का ये जो बर्तन है इसको रख देते हैं, लेकिन इसको हम सिंक में नहीं रखेंगे, साइड में, क्योंकि जब सिंक में वो चाय की पत्ती गिरती है ना उससे बड़ी गंदगी मच जाती है। तो देखिए इस तरह से मैं इसको चाय को, अ, मग में डाल रही हूँ। मग में हम चाय पीते हैं तो थोड़ा सा ऊंचाई से अगर आप डालेंगे ना तो इसमें हल्का सा झाग बन जाता है। और उसके बाद फिर जो चाय के ऊपर वो मलाई आती है ना, जो आ जाती है, हम उसको फिर साइड करके चाय पीते हैं, वो नहीं आती इससे। और इस चक्कर में मैंने थोड़ी सी चाय गिरा भी दी थी, उसको मैं साथ के साथ ही साफ़ कर रही हूँ। पाँच दस सेकंड लगेंगे इसमें, लेकिन अगर नहीं किया तो ये फिर ज़्यादा काम फैल जाएगा। तो आप लोग भी इस तरह से ये छोटी-छोटी सफाइयाँ साथ के साथ ही करते चलिए। तो अब मैंने छान ली है चाय और हम पियेंगे अपनी गर्मा-गर्म चाय। तो चाय पीने के बाद ये काम बाकी था, जो सौंफ धनिया मैंने सुखाया था ये अच्छे से सूख गया था क्योंकि धूप अच्छी थी आज। इसको मैं ग्राइंड कर ले रही हूँ अब, और इसको मैं बहुत बारीक नहीं पीसूँगी, इसको मैं हल्का सा दरदरा रख के पीसती हूँ इस तरह से। और क्योंकि ये मुझे अचार में भी इस्तेमाल करना होता है और डेली की सब्ज़ी में भी इस्तेमाल होता है। अभी मैं आगे अचार की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी तो उसमें भी मैंने इसको इस्तेमाल किया है।
और मैंने इसको इस तरह से थाली में फैला दिया है, डायरेक्ट डब्बे में नहीं डाला है, इस तरह से थाली में फैला दिया है। क्योंकि जब कोई भी masala हम पीसते हैं तो उसमें वो masala गर्म हो जाता है, उसमें हीट जनरेट होती है और अगर हम डायरेक्ट उसको डब्बे में डाल देंगे तो वो ख़राब हो जाएगा। और यहाँ पे आ गया था जी दूध, शाम के टाइम ही आता है दूध और इसको छान के मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। मैं दूध को हमेशा छानती हूँ पहले, चाहे वो मतलब थैली का दूध हो या ऐसे गाय भैंस का जो हम लाते हैं, उसको हमेशा छानती हूँ। और इस तरह से ढक के हमेशा उबालिए दूध को, गैस भी कम लगेगी और दूध में कुछ गिरने का आपको डर भी नहीं रहेगा। इस बीच मैं ये जो सौंफ धनिया मैंने पीसा था इसको डब्बे में भर रही हूँ। और मेक श्योर कीजिए कि जब भी आप दूध उबाल रहे हों आप किचन में ही हों, ऐसा ना हो कि आप दूध रख के इधर उधर लग जाएं और फिर आपको अपना काम बहुत सारा बढ़ा पाए। तो ये हो गया जी हमारा डब्बा तैयार सौंफ धनिए का। एक महीना आसानी से चल जाएगा ये। और बहुत ज़्यादा थक गई थी इसलिए मैंने बनाई थी ये सोयाबीन और मटर वाले नमकीन चावल। तो बस यही थी आज की वीडियो। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगी, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और यही थी मेरी आज की वीडियो, कैसी लगी बताइएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, चैनल को हो सके तो शेयर भी कीजिएगा। मिलती हूँ दोबारा आपसे, अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा, फिर मिलूँगी मैं आपसे।